हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम dr.Gajendra purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। अभी statistics and probability की सीरीज चल रही है, जहां पर आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं कि अगर हमारे पास दो इवेंट इंडिपेंडेंट है तो कैसे हम उसकी probability निकालते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्लास होगी वहां पर मैं डिस्कस करूंगा कि अगर हमारे पास दो इवेंट जो है वो यहाँ पे डिपेंडेंट है तो कैसे हम उसकी probability निकालते हैं। वहां पे कंडीशनल probability का कंसेप्ट आता है। इसमें यहाँ पे जो हम डिस्कस करेंगे वो मल्टीप्लिकेशन थ्योरम ऑफ probability होती है। अगर मल्टीप्लिकेशन थ्योरम में इंडिपेंडेंट इवेंट है तो कैसे हम यहाँ पे थ्योरम को अप्लाई करके क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। तो सुन शुरू करते हैं। तो सुन यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन थ्योरम क्या बोलती है कि P A intersection B is equal to P A into P B होता है अगर हमारे पास ए और बी दो इवेंट इंडिपेंडेंट है, राइट। डिपेंडेंट वाले केस को हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो सुनिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट डिडक्शन भी है और वो डिडक्शन यहाँ पे क्या बोलता है कि अगर हमारे पास एक्स वाई जेड तीन independent events है तो आपसे बोला जाएगा कि तीनों में से कोई एक इवेंट कम से कम यहाँ पे घटी तो इसकी probability क्या है। तो सुन वन माइनस probability ऑफ तीनों में से कोई नहीं हो, ये हमारे पास यहाँ पे फार्मूला होता है। जैसे मैं आपके सामने एक क्वेश्चन लेता हूं और उस क्वेश्चन के थ्रू चीजों को समझाने की कोशिश करता हूं, एक एग्जांपल लेता हूं ना, उस एग्जांपल से आपको क्लियर होगा। सुन एग्जांपल हमारे पास यहाँ पे ये रह गया, एक बार एग्जांपल समझते हैं फिर बाद में बात करते हैं। A problem of statistics is given three students A, B, C whose chances of solving is 1 by 2, 1 by 3 and 1 by 4. What is the probability that problem will be solved? मतलब हमारे पास तीन स्टूडेंट्स के स्टेट्स की प्रॉब्लम को सॉल्व करने की जो probability है वो हमारे पास दे रखी है सुन 1 by 2 and सुन यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि अगर बी इसको सॉल्व कर दे इसकी probability है 1 by 3 और सी इसकी इसको सॉल्व कर दे इसकी probability हमारे पास 1 by 4 है। आपसे ये बोला जा रहा कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो इसकी क्या probability. तो सुन यहाँ पे सॉल्व हो इसके probability हमारे पास क्या होगी। सुन कम से कम एक स्टूडेंट भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारे पास पॉसिबिलिटी क्या होगी, देखो क्या क्या चीजें हमारे पास हो सकती है, मैं इसको लिख के बताता हूं। या तो या तो तीनों के तीनों हमारे पास प्रॉब्लम सॉल्व कर दे, ए और बी सॉल्व कर दे, सी से ना हो, या फिर ऐसा हो जाए कि ए कर दे बी से ना हो सी से हो जाए, या फिर ऐसा करे कि सुन ए से ना हो बी और सी कर दे, या फिर हमारे पास ऐसा हो कि ए से यहां पे हो जाए बट बी और सी से ना हो, या फिर ऐसा हो जाए कि ए से ना हो बी कर दे और सी से ना हो, या फिर ऐसा हो जाए कि ए से ना हो बी से ना हो बट सी इसको कर दे। भैया ये सब केस में प्रॉब्लम सॉल्व होगी। भैया देखो ये तीनों सॉल्व कर रहे हैं, यहाँ पे ये दो दो जने मिलकर सॉल्व कर रहे हैं, है ना भाई, हम बीच में प्लस लगा रहे हैं मींस और, है ना, या तो तीनों प्रॉब्लम सॉल्व कर दे, या कोई दो कर दे, या कोई एक कर दे। पर सुन, इसके अंदर मैं एक और ऐड कर दूं कि तीनों से तीनों प्रॉब्लम सॉल्व ना हो, तीनों से ही नहीं हो, मतलब ए से भी नहीं हो, बी से भी नहीं हो, सी से भी नहीं हो, तो हम जानते हैं कि ये टोटल पॉसिबिलिटी होगी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की। भाई या तो तीनों कर दे, या कोई दो कर दे, या कोई एक कर दे, पर तीनों से ना हो तो इसकी टोटल जो सम होगा वो हमारे पास क्या होता है, इसकी probability का जो सम होता है वो हमारे पास यहाँ पे क्या होता है बेटा, वन होता है। अगर आपको ये बोला जाए तो इसका जो सम होता है वो हमारे पास यहाँ पे क्या होता है स्टूडेंट, वन होता है। अब आपसे बोला जा रहा है कि प्रॉब्लम सोल्व हो, इसकी क्या probability, मतलब ये जो केस होगा स्टूडेंट, ये जो केस होगा, ध्यान दीजिएगा, ये यहाँ पे जो केसेस हैं इन सभी केसेस में प्रॉब्लम सॉल्व हो रही, आपको इसकी probability निकालनी, तो हम क्या करें, इसको उधर लेके जाए, राइट। तो अगर आपसे इसकी वैल्यू पूछी जाए तो student problem will be solve, तो ये पूछा जाए तो आपको इसकी वैल्यू क्या निकालनी, वन माइनस तीनों से ही प्रॉब्लम सॉल्व ना हो, राइट। या तो हमारे पास ये है कि ये सब जोड़ के निकालें, यार बहुत लंबी कैलकुलेशन हो जाएगी, तो हम क्या करेंगे, वन माइनस तीनों से प्रॉब्लम सॉल्व ना हो, तो हमारे पास इसकी जो मैंने ग्रीन लाइन कर रखी है इसकी वैल्यू आपके पास निकल जाएगी। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, चूंकि ये तीनों इवेंट हमारे पास, क्योंकि तीनों ही इंडिपेंडेंट सॉल्व कर रहे हैं, तो यार ये हमारे पास यहाँ पे ये हो जाएगा, राइट। अब आपसे बोला जा रहा है वन माइनस बेटा पीए की वैल्यू है, तो पीए बार क्या होगा सुन, one minus one by two हो जाएगा। बेटा पीबी बार क्या होगा, one minus one by three हो जाएगा। पीसी बार क्या होगा, one minus one by four हो जाएगा। बेटा ये हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी। तो वन माइनस वन बाई टू सुनिए आएगा हमारे पास टू बाई थ्री, सुनिए आएगा हमारे पास थ्री बाई फोर। बट आप सॉल्व करेंगे तो ये आएगा one minus one by four that is equal to three by four. भैया इस तरह से यहाँ पे इसको हम सॉल्व करते हैं, इस प्रॉब्लम को बोलते हैं at least one will solve the problem, right. तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं और ये फार्मूला ऐसे हमारे पास यहाँ पे बनता है। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन, क्या बोल रहा है, A speak truth 75% cases and B 80% cases, find the probability they are likely to contradict each other in the stating the same fact। मतलब दोनों एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट करें। इसमें यहाँ पे ए के ट्रूथ बोलने की probability हमारे पास 75% है, तो इसमें यहाँ पे इसको लिखेंगे 75% मतलब दैट इज 75 अपॉन 100, मतलब यहाँ पे हमारे पास इसकी जो वैल्यू होगी वो थ्री बाय फोर होगी। बी के ट्रूथ बोलने की probability हमारे पास यहाँ पे क्या आ रही 80%। बेटा यार ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, I think यहां से हमारे पास इसकी जो वैल्यू होगी वो फोर बाई फाइव हो जाएगी। ए के झूठ बोलने की probability है ना बेटा, ये हमारे पास यहाँ पे क्या बोल रहा है, सत्य बोल रहा है, तो इसके झूठ बोलने की जो probability होगी वो वन माइनस हो जाएगी, है ना, one minus three by four that is equal to one by four, है ना। बेटा हमारे पास ये बोला जाए कि बी के झूठ बोलने की probability है ना, ये सत्य बोलने की probability, तो झूठ बोलने की probability हमारे पास क्या हो जाएगी, वन माइनस दिस, तो बेटा ये आएगा वन बाय फाइव। अब आपसे बोला जा रहा है कि ये दोनों एक दूसरे के साथ कॉन्ट्राडिक्ट करें, तो कॉन्ट्राडिक्ट कब करेंगे, इसमें कॉन्ट्राडिक्ट करने की जो probability होगी क्या होगी कि ये सही बोल दे, ये झूठ बोल दे, या फिर ये सही बोल दे, ये झूठ बोल दे, राइट भाई तभी तो कॉन्ट्राडिक्शन होगा। कॉन्ट्राडिक्शन का मतलब क्या होता है कि दो पर्सन अगर कोई बात बोल रहे हैं तो दोनों एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट तभी करते हैं जब एक सही बोलता है और एक झूठ बोलता है। तो सुन आपसे ये पूछा जा रहा है कि दोनों एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट करें, इसकी क्या probability. तो सुन ये होगा कि ए हमारे पास यहां पे सही बोल दे, बी हमारे पास यहां पे क्या बोल दे, झूठ बोल दे। या फिर ऐसा हो कि यार बी हमारे पास सही बोल दे, ए हमारे पास यहां पे क्या बोल दे, झूठ बोल दे। या फिर ऐसा भी कर सकते हैं कि ए झूठ बोल दे, बी यहां पे सही बोल दे। भाई इस केस में ये दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, कॉन्ट्राडिक्ट करेंगे, राइट। तो कॉन्ट्राडिक्ट करेंगे तो सुनिए यहां पे हम क्या करेंगे, इसकी वैल्यू यहां पे रख देंगे। तो पी ए की जो वैल्यू आ रही है वो हमारे पास थ्री बाय फोर है एंड पी बी बार की वैल्यू हमारे पास वन बाय फाइव आ रही है, प्लस यहाँ पे पी ए बार की वैल्यू वन बाय फोर आ रही है एंड ये आएगी हमारे पास फोर बाय फाइव। बेटा जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा हमारे पास three by twenty plus four by twenty that is equal to seven by twenty हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगी, probability हो जाएगी। तो ये probability किसकी निकली, दे कॉन्ट्राडिक्ट ईच अदर ना, probability that they contradict each other, है ना, ये इसकी probability है। क्लियर है? तो अगर आप सबको लिखना है तो आप इस तरह से लिख के समझा सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और क्वेश्चन क्या बोल रहा है, A can hit a target four times in a five shot, B can hit a target in three times in four shot and C two times in three shot. They fire a volley, find the probability that the target will be hit, है ना। तो टारगेट विल बी हिट मतलब कम से कम एक बंदा उसको क्या कर दे, हिट कर दे। तो ये तो एटलीस्ट वन वाला केस हो गया। खैर हम यहाँ पे एक बार इसकी probability लिख लेते हैं ना कि अगर हमारे पास यहाँ पे ए टारगेट को हिट करे इसकी probability कितनी हो बेटा, पांच में से चार शॉट कर रहा है ये, है ना, मतलब पांच शॉट में से चार बार ये हिट करा तो फोर बाई फाइव। बी अगर टारगेट हिट करे तो इसकी probability हमारे पास क्या होगी बेटा, थ्री बाय फोर होगी, चार में से तीन बार वो हिट कर रहा है। और सी के हमारे पास हिट करने की वैल्यू क्या होगी, टू बाय थ्री हो जाएगी। अब आपसे बोला जा रहा है कि the target will be hit, है ना, क्या रहा है इसमें, probability that target will hit, है ना। जब भी ऐसा होता है इसका मतलब क्या होगा, probability that at least, क्या आएगा इसमें, probability that at least one hit target, है ना। इसका मतलब क्या होगा कि कम से कम एक बंदा यहां पे टारगेट को हिट कर दे। इसको हम क्या करेंगे, one minus no one hit target, है ना। हम क्या करेंगे सुन, हम यहां कर देंगे वन माइनस तीनों से टारगेट हिट ना हो तो हमारे पास वो probability आ जाएगी कम से कम एक बंदा यहां पे टारगेट हिट कर दे। इसमें इसकी probability आएगी वन माइनस ना तो ए से टारगेट हिट हो, ना ही बी से हो, ना ही सी से हो। चूंकि हमारे पास जो इवेंट है वो इंडिपेंडेंट है तो हमारे पास जो ए का आंसर आएगा वो उसको मैं थोड़ा सा वापस लिखता हूं, तो ये आएगा P ए बार है ना और बी बार है ना यहाँ पे, एंड यहाँ पे आ जाएगा पी सी बार, राइट। तो बेटा ये आएगा वन माइनस ए बार की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी सुन, one minus four by five, one से माइनस कर दीजिए। बी बार की वैल्यू क्या आएगी one minus three by four है ना बेटा, इसको वन से माइनस कर देंगे, राइट। और ये आएगा वन माइनस, आई थिंक यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है टू बाई थ्री है ना, तो बेटा आएगा one minus two by three है ना। तो बेटा यहाँ से इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी one minus one by five, बेटा ये आएगा वन बाई फोर एंड ये आएगा हमारे पास वन बाई थ्री है ना। तो बेटा इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा वन माइनस ये आएगा वन बाई सिक्सटी, तो सुनिए आएगा फिफ्टी नाइन बाई सिक्सटी हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा इसका आंसर आ जाएगा। बी पॉइंट में आपसे ये पूछा जा रहा है कि probability that target hit at least hit at least twice है ना, मतलब कम से कम दो बार वो हिट करे। बेटा कम से कम दो बार करे, इसका मतलब ऐसा हो सकता है कि ए उसको हिट कर दे, बी उसको हिट कर दे बट सी से ना हो, या फिर ऐसा हो जाए कि ए हिट कर दे, बी से ना हो, सी से हो जाए, या फिर ऐसा हो कि ए से ना हो, बी और सी दोनों कर दे, या फिर तीनों ही यहाँ पे टारगेट को हिट कर दे। भैया ये केस होंगे जब हमारे पास कम से कम दो बार टारगेट हिट होगा। बेटा यहाँ पे हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, ये तीनों हमारे पास independent इवेंट है तो इसकी वैल्यू हमारे पास ये हो जाएगी P A into P B है ना into P C bar plus ये आएगा P A P B bar P C plus ये आएगा हमारे पास P A bar P B and P C यहाँ पे आ जाएगा, प्लस ये आएगा हमारे पास P A into P B into P C. बेटा इन सब की वैल्यू पुट कर दीजिए। जब इन सब की वैल्यू पुट करेंगे तो सुन पी ए की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आ रही फोर बाई फाइव, पी बी की वैल्यू हमारे पास आ रही थ्री बाई फोर और सुन पी सी बार तो वन माइनस करेंगे तो ये वन बाई थ्री आ जाएगा, राइट, प्लस पी ए की वैल्यू हमारे पास आ रही फोर बाई फाइव, सुन पी बी बार, बी बार हमारे पास आ जाएगा वन बाई फोर, सुन पी सी की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आ रही two by three plus P A bar, सुन ए बार की वैल्यू हमारे पास वन बाई फाइव आएगी, पी बी की वैल्यू हमारे पास थ्री बाई फोर आ रही है, सुन पी सी की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे टू बाई थ्री आ रही है, ये सुनिए पी सी है, ध्यान दीजिएगा, है ना। एंड नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे तीनों के तीनों टारगेट हिट कर जाए तो तीनों जब टारगेट हिट करेगा तो सुनिए यहाँ से हमारे पास P A into P B into P C, तो ये आएगा फोर बाई फाइव, ये सुनिए आएगा थ्री बाई फोर एंड ये आएगा टू बाई थ्री। ये सुन जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो फाइव बाई सिक्स आ जाएगा। तो इस प्रकार से इसको हम यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं, राइट। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, three groups of children consist three girl one boy, two girl two boy and three boy one girl. One child is selected random from each other. Show that the chance that three selected consist one girl and two boy is thirteen by thirty-two. इसमें यहाँ पे हम क्या करते हैं, तीन ग्रुप ले लेते हैं, एक ये लेते हैं, एक ये लेते हैं और एक ये लेते हैं। इसको मान लेते हैं हम फर्स्ट, इसको मान लेते हैं हम सेकंड, इसको मान लेते हैं हम लोग थर्ड, है ना। पहले ग्रुप में हमारे पास यहाँ पे क्या दे रखा है, थ्री गर्ल है, and one boy. बेटा दूसरे ग्रुप में हमारे पास क्या आ रहा है बेटा, two girl and two boy. सुन तीसरे वाले में हमारे पास ये आ रहा है सुन one girl and three boy आ रहा है, राइट। ये हमारे पास यहाँ पे डेटा गिवन है। क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा रहा है कि one child is selected random from each other, show that the chance that three selected consist one girl and two boy is thirteen by thirty two. हमें हर एक ग्रुप में से एक चाइल्ड को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे वन गर्ल और टू बॉय यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो मैं एक काम करता हूं बेटा, इसकी probability निकालता हूं। तो मैंने क्या करा, पहले में से यहाँ पे गर्ल लिया है ना, तो फर्स्ट में से मैंने क्या करा, गर्ल लिया, और सेकंड में से मैंने यहाँ पे बॉय लिया, और थर्ड से भी मैंने यहाँ पे क्या लिया, बॉय लिया, है ना। तो भैया हमारे पास एक गर्ल और दो बॉय हो गया। या फिर जब भी या वर्ड आता है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे सुन प्लस करेंगे ना। सुन यहाँ पे फर्स्ट वाला जो ग्रुप है इसमें से मैंने बॉय ले लिया, सेकंड वाले से मैंने गर्ल ले लिया, और थर्ड वाले से मैंने क्या ले लिया भैया, बॉय ले लिया। या फिर मैं ऐसा भी कर सकता हूं कि पहले वाले से मैं बॉय ले लेता हूं, सेकंड वाले से भी बॉय ले लेता हूं, और थर्ड वाले से मैं क्या ले लेता हूं भैया, गर्ल ले लेता हूं। भैया ये पॉसिबिलिटी होगी हमारे पास, राइट। बट अब फर्स्ट वाले में से गर्ल को सेलेक्ट करना, तो बेटा यहाँ पे टोटल हमारे पास चार है, तो इसकी probability हमारे पास क्या हो जाएगी, गर्ल लेना है तो थ्री बाय फोर है ना। सेकंड वाले से बॉय ले रहे हैं तो बेटा ये आएगा टू बाय फोर, और थर्ड वाले से भी हम यहाँ पे बॉय ले रहे हैं तो बेटा ये आएगा थ्री बाय फोर। या फिर बेटा फर्स्ट वाले से अगर हम बॉय ले तो बेटा फर्स्ट वाले से हम बॉय लेंगे सेकंड वाले केस में ना, तो यार यहाँ से हमारे पास क्या आएगा बेटा वन बाय फोर, सेकंड वाले से गर्ल ले रहे हैं तो टू बाय फोर, थर्ड वाले से बॉय ले रहे हैं तो थ्री बाय फोर, है ना। या फिर हमारे पास नेक्स्ट केस क्या हो सकता है सुन, ये वाले केस में बेटा फर्स्ट वाले में से बॉय दैट इज हमारे पास ये आएगा one by four, and second वाले से बॉय दैट इज ये आएगा हमारे पास टू बाय फोर, और थर्ड वाले से girl that is one by four. बेटा ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, इसकी probability हो जाएगी ना। उसको सॉल्व करेंगे तो यार ये आएगा तीन दूना छः, छः तीन अठारह, अठारह बटा यहाँ पे हमारे पास सिक्सटी फोर, बेटा यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी सिक्स बाय सिक्सटी फोर, और बेटा ये आएगा हमारे पास two by sixty four, right. इसको सॉल्व करेंगे तो सुनिए आएगा हमारे पास twenty six by sixty four, बेटा टू से कैंसिल करेंगे तो थर्टीन बाय थर्टी टू हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, इसकी probability आ जाएगी। सुन ये यहाँ पे इंडिपेंडेंट इवेंट की बात करी गई है। इसके बाद कभी हमारे पास डिपेंडेंट इवेंट हो तो कैसे हम यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन थ्योरम लगा के इसकी probability निकालते हैं। इस सुन जब भी यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन थ्योरम लगती है तो यहाँ पे एंड वर्ड यूज होता है ना, कि ए ए एंड बी, है ना, तो मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे आता है, इंटरसेक्शन वाला कंसेप्ट यहाँ पे लगता है। मुझे लगता है आपको चीजें यहाँ पे समझ में आ गई होगी। सुनिए क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए इसको सॉल्व करने में आपको कितना टाइम लगा प्लीज कमेंट करिएगा और इसका आंसर भी कमेंट करिएगा। सुन अगर आप CSIR NET, GATE, IIT JAM, C T P G exam की तैयारी हमारे साथ करना चाह रहे हैं तो सुनिए Mathscare App है जो कि Android एंड IOS पे अवेलेबल है, इसको आप डाउनलोड कर लीजिए। सुनिए हमारा टेलीग्राम है, यहाँ पे हमारे क्लासेस के अपडेट्स मिलते रहते हैं। एंड सुनिए अगर आप Mathscare पे सब्सक्रिप्शन लेना चाह रहे हैं तो उसका वीडियो आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। हमारी जो probability और statistics की पूरी सीरीज है उसकी प्लेलिस्ट आपको यहाँ जाके मिल जाएगी। यहाँ पे जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ पे जाके ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.